नमस्कार, मैं डॉक्टर अतुल मिश्रा। आज हम लोग भारतीय दर्शन के आस्तिक संप्रदाय सांख्य दर्शन पर बातचीत करने जा रहे हैं। आज हम लोग भारतीय दर्शन के सांख्य दर्शन पर बातचीत कर रहे हैं। सांख्य दर्शन में हम लोग को मुख्यतः इन पांच सिद्धांतों को देखना है: प्रकृति, पुरुष, संबंध, विकासवाद और फिर मोक्ष को देखना है। अब इसमें जो पहला टॉपिक आता है वो आता है प्रकृति। अब प्रकृति को सृष्टि का मूल कारण माना गया है। प्रकृति मूल कारण है और इस मूल कारण के वजह से ही संपूर्ण सृष्टि हमारे सामने आती है। और देखा जाए तो प्रकृति में को सिद्ध करने के लिए, इस मूल कारण को सिद्ध करने के लिए सांख्य दर्शन सत्कार्यवाद का आधार लेता है। यह कारणता का सिद्धांत है जो बताता है कि कार्य किसी न किसी रूप में अपने कारण में मौजूद है। इसके लिए सांख्य कारिका में एक श्लोक का उल्लेख मिलता है। रोचक बात यह है कि पूरा जो सांख्य दर्शन है, अभी आगे भी हम लोग देखेंगे, किसी भी तर्क को सिद्ध करने के लिए, किसी भी बात को सिद्ध करने के लिए या किसी सिद्धांत को पूर्णता प्रदान करने के लिए सामान्यतः पांच तर्कों का इस्तेमाल हुआ है। और उसी पांच हर बार, चाहे चाहे प्रकृति को सिद्ध करना हो, चाहे पुरुष को सिद्ध करना हो, चाहे सत्कारवाद को सिद्ध करना हो, चाहे आगे पुरुष की अनेकता सिद्ध करनी हो, उन्होंने पांच कारणों का, इस पांच तर्कों का इस्तेमाल किया है। तो सत्कार्यवाद, जैसा कि बताया कि कार्य कार्य अपने कारण में सत होता है। भारतीय परंपरा में कार्य कारण सिद्धांत व्यापक रूप से मिलता है। कारण कार्य सिद्धांत में दो तरह के डिवीजन है, दो तरह के बंटवारे हैं। एक पक्ष वो है जो कहता है कार्य अलग है, कारण अलग है। तो जो कार्य है अपने कारण में सत नहीं है, इसलिए इस सिद्धांत को असत्कार्यवाद कहा जाता है। लेकिन जो दूसरा समूह है जो कहता है कार्य अपने कारण में सत है, उन्हें सत्कार्यवादी कहा जाता है। और इसकी लंबी परंपरा है। शंकराचार्य, रामानुज, सांख्य दर्शन, मीमांसा, ये बहुत सारे जो संप्रदाय हैं ये सभी सत्कार्यवादी हैं, क्योंकि बिना सत्कार्यवाद को माने इनके दर्शन को पूर्णता प्राप्त नहीं हो सकती थी। इसलिए सत्कार्यवाद को व्यवस्थित रूप से सबसे पहले सांख्य दर्शन ने सिद्ध किया है। अब देखिए सत्कार्यवाद अब क्या करने जा रहे हैं सांख्य दार्शनिक, ये सिद्ध करने जा रहे हैं कि कार्य अपने कारण में पहले से मौजूद रहता है। अब देखिए जो इनका जो एक श्लोक है, असत कारणादुपादान ग्रहणात् सर्वसंभवा संभवा भावात शक्तस्य सक्यकरण सक्यकरणात् कारणकार भावाच सत्कार्यम। तो इसको हम लोग देखेंगे कि ये पांच तर्क है। पहला ये है असत करणात्, मतलब कि ऐसा कभी नहीं हो सकता कि असत से सत की उत्पत्ति हो सके। असत करणात्, अगर आप ये कह रहे हो कि कार्य अलग है कारण अलग है, तो फिर हमें ये मानना पड़ेगा कि कारण कार्य जो है वो असत से अपने आप उत्पत्ति हो गई, जबकि ऐसा संभव नहीं हो सकता। सत से सत की उत्पत्ति होती है, असत से किसी बात की उत्पत्ति नहीं होती है। इसलिए अगर आप ये मानते हो कि कार्य जो है कारण में असत है, तो हमें मानना पड़ेगा कि शून्य से किसी चीज़ की उत्पत्ति हो गई या असत से सत की उत्पत्ति हो गई है। फिर दूसरा आता है कि असत करणा उपादान ग्रहणात्। हम सबको पता है कि एक विशेष कार्य के लिए विशेष कारण की आवश्यकता होती है। देखिए यहाँ शब्द है, यहाँ संधि हुई है, उपादान ग्रहणात्। जैसे अगर आपको तेल की आवश्यकता है तो आपको तिल चाहिए। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप जो तेल की ज़रूरत है तो आपको बालू से मिल सकता है। तो हर विशेष कार्य के लिए विशेष कारण की आवश्यकता होती है। जिस तरह दही के लिए दूध की आवश्यकता होती है, इसी तरह कार्य के लिए एक निश्चित कारण की आवश्यकता होती है। तो उपादान कारण यह सिद्ध करता है कि कार्य अपने कारण में मौजूद है। और अगला तर्क है जो तीसरा, सर्वसंभवात। वो कहता है कि यदि आप ये मान रहे हैं कि किसी न किसी रूप में कार्य अपने कारण में असत होता है, तो अगर कार्य अपने कारण में असत है तो फिर किसी भी कारण से किसी भी कार्य की उत्पत्ति हो सकती है। तब तो दोनों का संबंध या रिलेशन ही खत्म हो जाता है। तो इसे का सर्वसंभवात, अगर आप ये मानते हैं कि कार्य असत है कारण में, तो ये मानना पड़ेगा कि किसी भी कारण से किसी भी कार्य की उत्पत्ति हो जाएगी। ऐसा होता नहीं है। इससे सिद्ध होता है कि कार्य अपने कारण में सत होता है। फिर तरह शक्तस्य शक्ति करणात्, कि भाई कारण की शक्ति से कार्य उत्पन्न होता है, दूध की शक्ति से दही का निर्माण होता है। अगर कारण की शक्ति ना हो तो कार्य का निर्माण नहीं हो सकता। और अगर कार्य अपने कारण में असत है तो बिना कारण की शक्ति के कार्य उत्पन्न नहीं हो सकता। इसलिए कार्य की उत्पत्ति के लिए कार्य का कारण में सत होना आवश्यक है। और अंतिम जो तर्क है पांचवा, कारण भावाच सत्कार्यम। वो कहता है, वो तर्क कहता है कि हर चीज़ के जो कारण और जो कार्य है ये अलग-अलग नहीं है। ऐसा जबकि ये दो अवस्था है, दूध और दही अलग-अलग नहीं है। जो दही है वो दूध की अभिव्यक्ति है, दही अव्यक्त रूप में दूध में मौजूद है और दूध की अभिव्यक्ति जो है वो दही में होती है। ये दो अलग-अलग तत्व ना होकर एक दूसरे से अभिन्न हैं, इसीलिए कार्य अपने कारण में सत होता है और इस आधार पर सत्कार्यम। इस तरह जो SANKHY DARSHAN है ये पांच कार पांच तर्कों के आधार पर सत्कार्यवाद सिद्ध करते हैं। ये इनका पहला स्टेप था।
सिद्ध करने का। और देखिए हम लोग फिलॉसफी पढ़ रहे हैं, दर्शन शास्त्र में हम लोग लॉजिक का इस्तेमाल करते हैं। कक्षा नौ दस में आपने जो प्रमेय सिद्ध की होगी कि एक एक लॉजिक रखते जाते हैं और वो प्रमेय सिद्ध हो जाती है, उसी तरह यहाँ पे कर रहे हैं। अब सांस सांग दार्शनिक बहुत व्यवस्थित तौर से पहले सत्कारवाद को सिद्ध करते हैं। अब आगे सिद्ध करने जा रहे हैं क्या है कि सत्कारवाद में क्या सिद्ध दिया, जो भी कार्य है अपने कारण में मौजूद है। तो जो संपूर्ण सृष्टि है वो किस कारण में मौजूद है, जिस जिस कारण में मौजूद है उसे ही प्रकृति कहा गया। इस आधार पर अब उनका अगला तर्क आता है प्रकृति का। प्रकृति का अर्थ प्राधन कृति, कृति का मतलब होता है रचना। रचना प्रकृति भाई कृति है, रचना है। तो जो कृति के पहले है, जो रचना के पहले है, उसे प्रकृति कहा गया। ये सृष्टि जब नहीं थी, जैसे आपने बहुत अच्छा वो सुना होगा ना, वेदों ऋग्वेद में इस्तेमाल होता है, जब तुम नहीं थे हम नहीं थे, जब धरती नहीं थी आकाश नहीं था, जब अंधकार नहीं था प्रकाश नहीं था, तब क्या था? तो कहते तद ब्रह्म, तो कहते तद ब्रह्म है। तो यहाँ जो है प्रकृति को ब्रह्म भी कहा गया है। तो जब कुछ नहीं था तो जो था वह प्रकृति ना, कृति प्राधन कृति, कृति से जो पूर्व है उसे उन्होंने प्रकृति कहा है और इसे पूर्व सृष्टि के तौर पर होते हैं। तो अब इसकी विशेषताएं क्या होंगी? ये ये स्वयं विकसित होने के कारण ब्री धातु से बनी है और स्वयं विकसित होती है, इसलिए ब्री धातु के आधार पर इसको ब्रह्म कहा गया। प्रकृति जड़ है, प्रकृति सक्रिय है, प्रकृति अविद्या स्वरूप है और एक तरह से देखा जाए जो भी पुरुष का विपरीत है, आत्मा का विपरीत है, उसे प्रकृति कहा गया। इसे अज्ञान स्वरूप भी माना जाता है। प्रकृति क्योंकि भौतिक है इसलिए अज्ञान स्वरूप है। इसका जो स्वरूप है ये अलग-अलग विशेषताओं के आधार पर होता है और प्रकृति की जो विशेषता ये अत्यंत सूक्ष्म भी है और साथ भी ये स्थूल रूप में भी अपने को अभिव्यक्त करती है। इस तरह प्रकृति का जो पूरे SANKHY DARSHAN में जो पहला स्वरूप आ रहा है वह स्वरूप यही है कि जो प्रकृति है वो सृष्टि का मूल आधार है, भौतिक है, साथ में सक्रिय भी है। देखिए रोचक बात है ये, यह भौतिक होते सक्रिय है, अचेतन होते हुए भी यह सक्रिय है, इस, इसके ही माध्यम से सृष्टि का निर्माण हो रहा है। यह अज्ञान स्वरूप है। इस तरह की बहुत सारी विशेषताएं सांख्य के प्रकृति सिद्धांत में अलग-अलग मिलती है। और इसके जो मुख्य है, अब ये तो इसकी विशेषताएं हो गई और इसकी स्थिति हो गई। अब इसको समझाने के लिए SANKHY DARSHAN में तीन गुणों की चर्चा हुई है। जो प्रकृति है उसमें तीन गुण पाए जाते हैं। अब देखिए ये जो गुण हैं ये विशेषता नहीं है, गुण उसके पार्ट हैं, अवयव हैं।
जिस तरह रस्सी के तीन रेशे मिलकर रस्सी का निर्माण कर रहे हैं, उसी तरह यह तीन गुण मिलकर प्रकृति का निर्माण करते हैं। गुण यहाँ पर संज्ञा है, गुण नाम है, तीन तरह के गुण। जैसे उदाहरण हम लोग देख सकते हैं कि अगर कोई आ, मेज है तो मेज में जो लकड़ी है वह उसकी विशेषता नहीं है, लकड़ी मेज का पार्ट है। उसी तरह ये जो तीन गुण हैं, सत्व तुम, सत्वगुण, रजगुण और तम गुण, ये गुण जो हैं ये सृष्टि के अवयव हैं, ये पार्ट हैं। संसार की कोई भी वस्तु होगी, कोई भी भौतिक तत्व होगा, इसमें यह तीन गुण किसी न किसी रूप में पाए जाते हैं। तो ये तीन गुण भाई, जैसे हमारे सामने जो चुनौती क्या है आ, किसी भी फिलोसफर के सामने या प्रकृति के या जो जो भी फिलोसफर चिंतन कर रहा है जगत को समझाने के लिए, उसमें जो चीज़ हमारे सामने दिखाई दे रही है, जिसका हम प्रत्यक्ष या अनुभव कर रहे हैं, उसके आधार पर जो अप्रत्यक्ष है उसकी सत्ता यहाँ सिद्ध की जा रही है। तो हमारे अनुभव में जो प्रकृति में जो तीन गुण आ रहे हैं, कोई भी तत्व होगा उसमें तीन गुण जरूर पाए जाएंगे। हाँ, ये कहते हैं कि ये तीन गुण कम और अधिक हो सकते हैं, किसी में सत्वगुण ज़्यादा होगा, किसी में रजगुण ज़्यादा होगा, किसी में तमगुण ज़्यादा होगा। अब सांख्य ने बहुत विस्तार से व्याख्या की है गुणों की। जैसे उनका कहना सत्वगुण जो है वो उज्ज्वलता का प्रतीक है, उसका रंग उज्ज्वल है, वो आनंद का प्रतीक है, वो शांति का प्रतीक है। दूसरा जो रजगुण है वो क्रियाशीलता का गुण है, उसका वर्ण लाल है। और जो तम गुण है वो निष्क्रियता का प्रतीक है, उसका वर्ण जो है कृष्ण या कह सकते हैं काला है। तो इस तरह वो आलस्य के प्रतीक के तौर पर भी होता है। तो ये तीन गुण हैं। पहला जो सत्व गुण है वो खुशी देता है, आनंद देता है। दूसरा रजगुण है, वो वह जो है वो क्रियाशील होता है, वो दुख से संबंध है उसका। और तम गुण जो है ये उदासीनता के प्रतीक के तौर पर आता है। यहाँ पर आ, किसी भी तरह हम लोग उन गुणों की बात नहीं कर रहे हैं, सत्व तम रज आ, या जो वो त्रिगुणात्मक कभी-कभी मनुष्य की विशेषताओं का वर्णन होता है। यहाँ पर सृष्टि का कोई भी तत्व है वो ये तीन गुण उत्पन्न करता है। जैसे उदाहरण के तौर पर मान लिया, जैसे मैं यहाँ पर एक उदाहरण दे सकता हूँ कि क्लास में जब चलती है तो जो कभी-कभी जब कोई बच्चा लेट आता है क्लास में और अभी के बच्चे कम रहते हैं तो उस पर फाइन हो जाता है, अगर बिना बताए गया वो पूरी क्लास को चाय पिलाएगा। तो अब होता क्या है, तो एक दिन मैं क्लास में पढ़ा रहा था SANKHY DARSHAN और उसमें तीन गुणों की चर्चा हो रही थी और उस दिन कोई बच्चा लेट आया था और उन दो बच्चों ने मिलकर पूरी क्लास को चाय पिलाई थी। तो उसमें एक बच्चे ने पूछा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई पदार्थ, कोई भी भौतिक पदार्थ अलग अलग तीन गुण पैदा करे। तो मैंने कहा बड़ा आसान है, मान लो चाय पिलाई जा रही है, जो लोग चाय पी रहे हैं वो चाय को देखकर जो है वो सुख का अनुभव कर रहे हैं, उनको चाय आनंद दे रही है, और जो बेचारा चाय पिला रहा है वो चाय को देख के बार बार दुखी हो रहा है। क्यों दुखी हो रहा है? क्योंकि वो चाय उसका नुकसान कर रही है। लेकिन क्लास में तीन चार बच्चे ऐसे हैं जो चाय पीते ही नहीं हैं, वो चाय उदासीनता गुण पैदा कर रही है। चाय एक ही है लेकिन वह तीन तरह के अलग अलग गुणों को पैदा कर रही है। तो, तो सांख्य दर्शन कहता है कि संसार में जितने भी तत्व हैं वो सभी तत्व अलग अलग गुणों को पैदा करते हैं, और ये जो अलग अलग गुण हैं ये किसी न किसी रूप में आ, हर तत्व में पाए, किसी में कम होगा किसी में ज़्यादा होगा। तो अब ये और ये तीनों गुणों का ये रोल है। आगे हम देखेंगे प्रकृति को इन तीन गुणों के आधार पर सिद्ध किया जाता है। अब ये तीन गुणों का रोल बहुत ज़्यादा है। एक बार परीक्षा में सवाल पूछा गया है कि भाई तीन गुणों की भूमिका क्या है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है सर्ग, सर्ग का मतलब होता है सृष्टि की उत्पत्ति। तो इन तीन गुणों का जो, तीन गुणों की जो भूमिका है वो भूमिका ये है कि पृथ्वी की जो सृष्टि की उत्पत्ति का आधार ये तीन गुण होते हैं। जैसे तीन गुण अपने प्रकृति अवस्था में में आ, समन्वय होता है, इनका साम्यावस्था में होते हैं। कहते हैं ना कि तीनों बैलेंस हैं, तीन गुण हैं सूक्ष्म अवस्था में बैलेंस हैं, लेकिन जब इनका बैलेंस बिगड़ता है पुरुष की वजह से, चेतन तत्व के प्रभाव से या चेतन तत्व के संपर्क में आने से इनकी साम्यावस्था भंग होती है, तो सृष्टि का सर्ग आरंभ होता है। तीन गुण जब कॉम्बिनेशन, जैसे हम लोग परमाणु विस्फोट क्या होता है, परमाणु बम में विस्फोट कैसे होता है, जब उनका संतुलन बिगड़ता है। जैसे इसको कह सकते हैं कि सांख्य दार्शनिकों ने कितने हजारों साल पहले, आज आज जब ज्योग्राफी में बिग बैंग थ्योरी अब आई है, SANKHY DARSHAN ने बहुत साल पहले कह सकते हैं हजार साल पहले बिग बैंग विस्फोट जैसी थ्योरी दी है कि जब साम्यावस्था भंग होती है, प्रकृति के गुणों की साम्यावस्था भंग होती है, तो सृष्टि का विकास होता है। तो ये तीन गुण, ये अवस्थाएं हैं, पार्ट हैं, संज्ञा हैं, इन तीनों के ये तीनों समन्वित अवस्था में प्रकृति में रहते हैं, इनका समन्वय भंग होता है तो सृष्टि का आरंभ होता है। अब देखते हैं प्रकृति को सिद्ध करने के लिए, प्रकृति को कैसे सिद्ध किया। हमारे अनुभव में तो भाई प्रकृति नहीं आ रही, हमारे अनुभव में सृष्टि आ रही है, तो इसका हम आधार कैसे माने, कैसे हमें पता कि कोई प्रकृति जैसा कोई तत्व होता है, क्योंकि हमारे अनुभव में कृति रचना आती है, नेचर आता है। इसको सिद्ध करने के लिए SANKHY DARSHAN ने पांच तर्कों का उल्लेख किया है। ये सभी अनुमान के द्वारा सिद्ध हैं और इसको तर्क है, ये अनुमान है। अनुमान कैसे, जो हमें दिखाई दे रहा है उसके आधार पर हम इसको सिद्ध करने का प्रयास कर रहे हैं। अब देखिए प्रकृति क्या है। अब इसको अस्तित्व को सिद्ध करने के देखिए यहाँ भी साथ भेदानाम परिमाणात समन्वयात शक्तितः प्रवृत्तेश कारण काल विभागात अविभागात वैश्वरूपस्य।
अब देखिए क्या है, ये पांच तर्कों का इस्तेमाल हो रहा है। अब देखिए ये पांच तर्कों का आधार क्या है, इसके पहले सत्कार्यवाद का आना होता है। जैसे एक बहुत पहले की चर्चा ये मिलती है, अगर आप शायद मेरे ख्याल में ये अंग्रेजी साहित्य में ये एक मुहावरा इस्तेमाल होता है जो संभवतः शेक्सपियर का माना जाता है। वो कहते हैं कि अगर किसी नाटक की शुरुआत में आपको मंच पर तलवार लटकती नज़र आ जाए तो समझ जाना पूरे नाटक में इसका इस्तेमाल बार-बार होना है। उसी तरह हम देख रहे हैं सांख्य दर्शन शुरू करने में सबसे पहला सिद्धांत सत्कार्यवाद आया है। इसलिए आप देखेंगे कि सांख्य दर्शन की पूरी थ्योरी में, पूरे चिंतन में यह सत्कार्यवाद मौजूद रहेगा, मतलब कार्य अपने कारण में सत रहता है। इसी के आधार पर अब वो प्रकृति को सिद्ध कर रहे हैं। भेदा नाम परिमाणात, हमारे अनुभव में आने वाले जितने परिणाम हैं, जितनी वस्तुएं हैं, जितने पदार्थ हैं, सब भेदयुक्त हैं, सीमित हैं। भेदयुक्त मतलब अलग-अलग हैं, फिर क्या है, सीमित हैं, परतंत्र हैं, एक दूसरे पर निर्भर हैं। इसका मतलब है कोई तत्व ऐसा है जो अभेद है, जो स्वतंत्र है, जो किसी पे निर्भर नहीं है, और वही तत्व जो है वो प्रकृति कहलाता है। फिर अगला तर्क है ये भेदा ना पर समन्वयात, जितने भी तत्व हमें आसपास अनुभव में दिखाई दे रहे हैं वो सभी तत्व जो है किसी में रजगुण ज़्यादा है, किसी में तमगुण ज़्यादा है, किसी में सत्गुण ज़्यादा है। अभी जस्ट पहले जो हम लोगों ने देखा था कि तीन गुण सभी में पाए जा रहे हैं, तो फिर कोई ना कोई तत्व ऐसा होना चाहिए जिसमें तीनों गुणों का समन्वय हो। इसे ही उन्होंने समन्वयात कहा है कि तीन गुणों का जिसमें समन्वय पाया जाता है वह वही प्रकृति कहलाता है, क्योंकि प्रकृति में तीनों गुणों का समन्वय है। अनुभव में आने वाले किसी भी तत्व में तीनों गुण समन्वित रूप में नहीं रहते हैं, किसी में कोई ना कोई गुण ज़्यादा आता है। शक्ति प्रवृत्तेश, शक्तिता प्रवृत्तेश मतलब कारण की शक्ति से कार्य उत्पन्न होता है। तो कौन सी शक्ति है जिससे संपूर्ण सृष्टि का विकास हो रहा है, संपूर्ण सृष्टि अव्यक्त हो रही है, वही शक्ति प्रकृति है। फिर कारण कार्य विभाग अविभागाद, कारण कार्य विभाग, हम सबको पता है कारण और कार्य अलग-अलग होते हैं, दूध और दही अलग-अलग होता है। तो अगर दूध हम दही हमारे सामने है तो स्वाभाविक है कोई ना कोई दूध रहेगा तभी दही बनी होगी। इसी तरह ये सृष्टि हमारे सामने जो कि सृष्टि कार्य है, ये किसी न किसी रूप में अपने कारण में मौजूद है, और ये जो कारण है वही कारण प्रकृति है। और सामान्यतः माना जाता है कि, कि जो जहाँ से किसी चीज़ का उत्पत्ति होती है विलय भी उसी में हो जाता है। तो अविभागात वैश्व रूप से जो विश्व है, ये जो पूरी सृष्टि है, ये प्रकृति से ही उत्पन्न होती है और प्रकृति में ही समाहित होती है। इससे सिद्ध होता है कि प्रकृति तत्व है। और देखिए सिद्ध करने के लिए क्या है, प्रकृति कोई सीधे हमारे अनुभव में नहीं आती। बार बार कह रहा हूँ, अनुभव में क्या आता है, ये दृश्य जगत आता है। तो ये जो कृति, जो रचना है, जो नेचर है, जो सृष्टि है, ये जिसमें निहित है उसी को प्रकृति कहा गया। यह प्रकृति को सिद्ध करने के लिए इन्होंने पांच तर्कों का अलग तर्क। तो अब देखिए सांख्य दर्शन दार्शनिक कहाँ तक पहुँचे। सांख्य दार्शनिकों ने प्रकृति को सिद्ध कर दिया है। अब पहली चीज़ इस्टेब्लिश हुई, क्योंकि देखिए मज़ा क्या है फिलॉसफी पढ़ने का कि, कि जब एक बिंदु से शुरू होती है फिलॉसफी और पूरे दर्शन को हम लोग क्रम में पढ़ते हुए एक निश्चित निष्कर्ष की ओर पहुंचते हैं। अब देखिए अगला क्या है। अब प्रकृति का जब हम लोग इसे देखते हैं तो प्रकृति को सिद्ध करने के लिए इन्होंने अलग-अलग तर्कों का इस्तेमाल किया है। अब प्रकृति का आगे क्या उपयोग है, इसे देखने के लिए हम लोग पुरुष को समझ लेते हैं कि पुरुष क्या होता है। फिर हम लोग देखेंगे कि दोनों के समन्वय से कैसा विकास होता है। तो पहला तत्व पुरुष प्रकृति है। अब हम लोग पुरुष पे आ रहे हैं, पुरुष को भी देख लेंगे, तब हम लोग दोनों को मिलाकर समझेंगे विकास कैसे होता है। अब देखिए ये पुरुष है। पुरुष का मतलब अब हम लोग इसके दूसरा हिस्सा आ रहा है पुरुष, दूसरा तत्व पुरुष है। पुरुष का मतलब होगा यहाँ पर जेंट्स नहीं है, पुरुष का मतलब यहाँ लिंग नहीं है, बल्कि पुरुष का मतलब यहाँ आत्मा है। अन्य दार्शनिक संप्रदाय जिसे आत्मा कह के पुकारते हैं उसे SANKHY दर्शन प्यार से पुरुष कहता है, हम लोग ये कह सकते हैं। तो पुरुष का मतलब हो गया आत्मा, और आत्मा कोई लिंग नहीं होता। आत्मा स्त्रीलिंग भी है, आत्मा पुल्लिंग भी है। क्यों? लिंग का संबंध जो है शरीर से होता है, और आत्मा किसे कहा गया है? जो शरीर से अलग चेतन तत्व है उसे आत्मा कहा गया। सांख्य दर्शन द्वैतवादी है। या द्वैतवादी मतलब होता है जहां जिस दर्शन में, जिस फिलॉसफी में दो तत्व हों और दोनों लगभग समान महत्व रखते हों, उस सिद्धांत को द्वैतवाद कहा जाता है। दो तत्व दोनों लगभग समान महत्व रख रहे हैं तो इस सिद्धांत को द्वैतवाद, इसलिए सांख्य दर्शन को द्वैतवादी कहा जाता है। लेकिन यहाँ पर आत्मा मुख्य मानी गई है, पुरुष को मुख्य माना गया है। क्यों? क्योंकि कैवल्यार्थ, एक जगह कपिल मुनि बहुत अच्छा बोलते हैं। कपिल मुनि से पूछा जाता है कि ये बताइए कि सृष्टि की आवश्यकता क्या पड़ रही है, आखिर विकास हो रहा है, सृष्टि हो रही है, प्रलय हो रही है। कहते पुरुषस्य मोक्षार्थम, पुरुष को मोक्ष दिलाने के लिए सृष्टि का विकास हो रहा है। इसका मतलब प्रकृति क्या है? सेकेंडरी हो गई। उन्होंने प्रकृति को प्रधान तो कहा है, सांख्य दर्शन में प्रकृति को प्रधान कहा गया है, लेकिन प्रधान होने के बावजूद वह पुरुष के कैवल्यार्थ के लिए विकास करती है। अब देखिए इसका स्वरूप क्या हो गया, बड़ा सरल, प्रकृति विपरीत। प्रकृति में आप जिन गुणों को मान रहे हो वो सब उसका जो उल्टा कर दो वो प्रकृति होता है। जैसे मुझे याद आ रहा है कि जब इंटर में पढ़ते तो मैथ गणित का विषय था, तो उसमें जब सवाल लगाते थे तो लास्ट में गलती क्या होती थी मेरे बार बार करने से, आंसर आना चाहिए था प्लस ट्वेंटी तो मेरा आता था माइनस ट्वेंटी, प्लस ए बी तो मेरा माइनस ए बी आता था। मैं बड़ा परेशान था, तो मेरे जो अध्यापक थे उन्होंने मजाक में कहा कि तुम टेंशन मत लो, बस जब तुम्हारा निष्कर्ष प्लस ट्वेंटी आ जाए तो प्लस को काट के माइनस कर दो, इस पर कोई तनाव नहीं है। कह रही है मजाक की बात, लेकिन बहरहाल उसी तरह पुरुष के गुणों को याद नहीं करना है। इसलिए पुरुष क्या है, प्रकृति में जिन गुणों की चर्चा हुई है उसका उल्टा कर दो वो पुरुष कहलाएगा। प्रकृति जड़ थी, ये चेतन है। प्रकृति सक्रिय थी, पुरुष निष्क्रिय है। प्रकृति जो है अज्ञान स्वरूप थी, पुरुष जो है वो ज्ञान स्वरूप है। इस तरह पुरुष की जो विशेषताओं के बारे में सांख्य दर्शन ने इतना कह दिया है कि जो प्रकृति विपरीत है वो पुरुष कहलाता है। और रोचक बात क्या है, ये अकर्ता है, कर्ता नहीं है। इसे जैसे आप, आप कहना कि जैसे मैंने चर्चा किया ना कि सांख्य दर्शन से गीता ने भी सामग्री ली है। जब जब भगवान कृष्ण कहते हैं भगवत गीता में, मैं ना मैं करता हूँ, मैं कोई कर्म नहीं कर रहा हूँ, मैं मुझे घमंड नहीं होना चाहिए, तो शायद उन्होंने सांख्य दर्शन से कुछ सामग्री ली होगी और सांख्य दर्शन का उल्लेख आपको गीता में जगह जगह मिलता है। तो बहरहाल इसका स्वरूप प्रकृति विपरीत और मुख्यतः यह अकर्ता के तौर पे परिभाषित होता है। अब इसको देखते हैं कि अब आत्मा होती है कि नहीं होती है। अब इसको सिद्ध करने के लिए देखिए INDIAN PHILOSOPHY में सिलेबस बहुत छोटा है। जैसे भारतीय दर्शन की जब विशेषताओं को हम लोग देखते हैं तो उसमें आता है कि भारत को आध्यात्मिक कहा जाता है। जो मैंने एक, एक इसके पहले जो लेक्चर आप यूट्यूब पर है फिलॉसफी में कि दर्शन क्या है और भारतीय दर्शन के बारे में जब चर्चा होती है तो उसमें बहुत सरल सा एक सिद्धांत आता है, मैं इसको यहाँ रिपीट कर दे रहा हूँ कि भारत को आध्यात्मिक देश कहा जाता है। आध्यात्मिक होना और धार्मिक होना अलग-अलग मामला है, मिलते जुलती बात है, लेकिन आध्यात्मिक क्या होता है, क्योंकि जो आत्मा को केंद्र में माने उसे आध्यात्मिक कहा जाता है। तो आत्मा आ, आ, पूरे भारतीय दर्शन के केंद्र में है। हर दार्शनिक आत्मा पे चर्चा करेगा, आत्मा को या तो मानेगा, और दो फिलोसफर ऐसे चरवाक जो आत्मा को नहीं मानते, फिर भी उनका आत्मा को परिभाषित करना पड़ता है। चरवाक आत्मा को नहीं मानते, लेकिन वो कहते हैं शरीर से युक्त चेतना ही आत्मा है, आत्मा को परिभाषित करना पड़ेगा। गौतम बुद्ध अनात्मवाद सिद्धांत देते, उसके बावजूद वो कहते हैं आत्मा को सत्काय कहते हैं, पंच स्कंधों का संघात कहते हैं कि आत्मा काय से जो चेतना वो आत्मा है, आत्मा कुछ नहीं है, वो पांच स्कंद आपस में मिलते हैं तो आत्मा कहलाते हैं। इस तरह आत्मा संबंधी चिंतन हर जगह है और सांख्य दर्शन में आत्मा को स्वीकार किया गया है। आत्मा को लेकर दो अलग अलग मत है। एक तर्क ये कहता है आत्मा को तर्क से सिद्ध नहीं कर सकते। शंकराचार्य कहते हैं आत्मा तर्क से सिद्ध नहीं हो सकती, तर्क वहाँ काम करता है जो अनुभव में आए, जो अनुभव में नहीं आ रहा उस पर तर्क काम नहीं करता है। लेकिन सांख्य दर्शन में पुरुष या आत्मा को सिद्ध करने के लिए पांच तर्कों का इस्तेमाल किया गया है। अब देखिए, संघात परार्थवाद त्रिगुणाद विपर्याधिष्ठानात् पुरुषोस्ति भोक्तृभावात कैवल्यार्थ प्रवृत्तेश। संघार्थ परार्थवाद, देखिए पांच तर्क फिर इस्तेमाल हो रहे हैं। ये ईश्वर कृष्ण को कुछ लगा होगा कि पांच तर्कों का इस्तेमाल, ठीक। संघात परार्थवाद, ठीक, एक तर्क। दूसरा त्रिगुणाद विपर्यात, दूसरा तर्क। अधिष्ठानात तीसरा तर्क। पुरुषोस्ति भोक्तृभावात चौथा तर्क। कैवल्यार्थ प्रवृत्तेश पांचवा तर्क। इस अगर आपने श्लोक को रट लिया तो परीक्षा में बड़ा आसान होता है। अब देखिए संघात परार्थवाद, प्रकृति के जितने संघात हैं, जितने समूह हैं, जितने पदार्थ हैं, वो अपने लिए नहीं बने हैं, दूसरे के लिए बने हैं। पानी किसके लिए बना है? अपने लिए। शरीर किसके, शरीर भी भौतिक है, ये शरीर किसके लिए बना है? ये पानी किसके लिए बना है? ये पेड़ पौधे फल फूल आदि किसके लिए बने हैं? जिसके लिए बने हैं वही आत्मा है। आप देख लिए, आंखें किसके लिए काम कर रही हैं, हाथ किसके लिए काम कर रहा है? जिसके लिए ये शरीर काम कर रहा है वो आत्मा है। संसार के जितने भौतिक पदार्थ जिसके लिए बने हैं वही आत्मा है। ये पहला संघार्थ परार्थार्थ। फिर उसके बाद आता है त्रिगुणाधिपर्याय। ठीक, हर दुनिया में हर चीज तीन गुणों से युक्त है, त्रिगुणाधिपर्यात। तो तीन गुण क्या है? अभी हम लोग देखा था, सांख्य दर्शन ने प्रसिद्ध किया था, संसार में जितने भी तत्व हैं उनमें तीनों गुण पाए जाते हैं, भले किसी में कोई गुण कम हो कोई ज़्यादा हो। लेकिन सांख्य दर्शन कहता है त्रिगुणा, तो तीन गुणों का विपरीत भी तो होना चाहिए। तो तीनों गुणों का जो विपरीत है, जो तीनों गुणों से रहित है, वह पुरुष है। यह दूसरा तर्क है। अधिष्ठानात, ये शरीर जो है भौतिक है, शरीर जो है अचेतन है, तो इस, इस शरीर का, इस भौतिक जो पूरे संसार जो भौतिक है, ठीक, जड़ है, तो इसका अधिष्ठान कौन है, इसका आधार कौन है? इसका आधार जाहिर सी बात है कोई चेतन सत्ता हो सकती है। वह चेतन सत्ता ही अधिष्ठानात, वही चेतन सत्ता ही मुख्यतः पुरुष है या आत्मा कहलाती है। पुरुषोस्ति भोक्तृभावात, जो अब फिर अगला देखिए चौथा अधिष्ठान है ये पुरुषोस्ति भोक्तृभावात, ये जो भोग युक्त पदार्थ हैं जीवन में, देखिए परार्थवाद में तर्क क्या है? परार्थ मतलब अपने लिए ना बन के दूस, दूसरे के लिए, पूरी प्रकृति अपने लिए नहीं है, परार्थ दूसरे के लिए है, वह पुरुष है। और यहाँ भोक्तृभावात, इसका भोग कौन करेगा? आखिर पानी है बह जाएगा, उसको भोग कौन करेगा? फल है उत्पन्न होता है नष्ट आ जाता है, तो उसका भोग कौन करता है? भाई खुद आत्मा, खुद प्रकृति अपना भोग नहीं कर सकती, पेड़ अपना भोग कुछ नहीं कर सकता, इसलिए जो भोग करता है, जो भोगता है, वही पुरुष है। और कैवल्यार्थ परित्येश, कैवल्य मोक्ष किसको मिलेगा? मोक्ष के लिए कौन प्रयास करेगा? जो प्रयास करेगा उसी को आत्मा कहा गया। इस तरह पांच तर्कों के आधार पर SANKHY दर्शन अब सिद्ध करते हैं और SANKHY दर्शन सिद्ध करते हैं आत्मा, आत्मा होती है, पुरुष होता है, उसका अस्तित्व, ये अनुमान और पांच तर्कों के माध्यम से सिद्ध किया गया। अब अगला सवाल पैदा होता है, देखिए आत्मा को लेकर आत्मा है कि नहीं, या आत्मा को मानते हैं, पुरुष को मानते हैं। दूसरा सवाल ये होता है कि आत्मा के अस्तित्व, अस्तित्व को सिद्ध करने के लिए तर्क दिया जाता है, तर्क दिया जाता है। अब एक रोचक सिद्धांत आता है कि आत्मा का चेतना से क्या संबंध है। तो SANKHY दर्शन में आता है आत्मा ही चेतना है, चेतना ही आत्मा है, मूल गुण। फिर ये आता सवाल ये पैदा होता है आत्मा एक है कि अनेक है, इसको क्या माना जाए। अब इसमें भी दो ग्रुप हैं भारतीय दर्शन में, जो ये कहते हैं कि आत्मा जो है, एक कहता है आत्मा एक ही है, जैसे शंकराचार्य, एको ब्रह्म द्वितीयो नास्ति, एक ही ब्रह्म है, दो तत्व नहीं है, वही आत्म तत्व मेरे में, वही आत्म तत्व तुम्हारे में है। जैसे को समझने के लिए अगर कहेंगे ना कि अहिंसा क्या है, कि भाई तुम, तु, तुम भी वही आत्मा हो, मैं भी, अंतर किसका, शरीर का है, तुम्हें दुख होगा मुझे दुख होगा। तो एक ग्रुप है जो कहता है आत्मा एक होती है, लेकिन SANKHY दर्शन आत्मा की अनेकता को मानता है, अनेकता को सिद्ध करता है। तो आत्मा एक नहीं अनेक है, और इस, तो इसको सिद्ध करने के लिए फिर पांच तर्क, जन्म मरण करना नाम प्रतिनियमदा युगपत प्रवृत्तेश पुरुष बहुत्तम सिद्ध त्रिगुण व्यपर्याश्चय। अब देखिए क्या है, इन्होंने ये पांच तर्क दिए हैं। जन्म अलग अलग होता है सभी का, मरण अलग अलग होता है, सबकी कर्मेंद्रियां अलग अलग हैं और सबकी प्रवृत्तियां भी अलग अलग हैं। तो जिससे सिद्ध हो रहा है कि हर आत्मा अलग अलग है, पुरुष बहुत्तम जिससे सिद्ध हो रहा है त्रिगुण विपर्याश्चय, और तीन गुणों के अलगाव भी देखा जाता है, जिससे सिद्ध हो रहा है हर व्यक्ति में तीन गुण अलग अलग, किसी में सतगुण ज़्यादा है, किसी में तम गुण ज़्यादा है, और इससे सिद्ध होता है कि हर अलग अलग हैं। इसको अलग विस्तार समझें, सबका जन्म अलग अलग हो रहा है, ठीक। अगर अगर आत्मा एक होती तो एक ने जन्म लिया, सबने जन्म ले लिया। सबका मरण भी अलग होता है ना, लोग कहते हैं ना अपनी मौत आदमी खुद ही मरनी, कोई तुम्हारी मौत कोई दूसरा नहीं मर सकता। तो सब मरण, सबकी मृत्यु अलग अलग है। अगर एक होता तो सब एक साथ मर जाते। कर्णा नाम, सबकी कर्मेंद्रियाँ अलग अलग हैं, किसी की आँख ज़्यादा तेज है, किसी कम है। मुझे चश्मा लगता है, कुछ लोगों को चश्मा नहीं लगाना पड़ता है। सबकी कर्मेंद्रियाँ अलग अलग, किसी का हाथ जो है बहुत मजबूत नहीं होता, किसी का हाथ इतना मजबूत होता है कि वो ईंटें भी तोड़ देते हैं। कर्णा नाम, कर्मेंद्रियाँ अलग अलग, प्रतिनियात्मक प्रवृत्तियाँ भी अलग अलग हैं। कुछ उजट प्रवृत्ति के होते हैं, कुछ सात्विक प्रवृत्ति के होते हैं, सबकी प्रवृत्तियाँ अलग अलग हैं। अगर आत्मा एक ही होती सब एक टाइप में होते। और तो और जाने दीजिए, पुरुष बहुत इससे भी सिद्ध हो रहा है कि सभी में तीन गुणों का अलगाव है, किसी में सत्य गुण ज़्यादा है, किसी में तम तम गुण ज़्यादा है। इस तरह त्रैगुण विपर्याश्चय तीनों गुणों का जो अलग अलग होना है, ये सिद्ध करता है कि आत्मा एक नहीं अलग है। इस तरह सांख्य दर्शन आत्मा की अनेकता को सिद्ध करने के लिए तर्कों का इस्तेमाल करता है। और ऐसे ही आत्मा के अनेकता तुलना हम लोग कर सकते हैं। अभी सांख्य दर्शन देखा है, आगे हम लोग न्याय दर्शन देखेंगे, वो भी तर्कों का इस्तेमाल करते हैं आत्मा को सिद्ध करने के लिए। जैन संप्रदाय नास्तिक संप्रदाय है, वो भी आत्मा को सिद्ध करने के लिए तर्कों का इस्तेमाल कर रहा है। प्रकृति को समझ लिया, अब हम लोगों ने पुरुष को समझ लिया। प्रकृति और पुरुष दो तत्व हो गए। अब वो कहते हैं इनमें आपस में संबंध की बात आती है। अब देखिए, संबंध अलग-अलग तरीके का अलग-अलग रूपों में परिभाषित किया गया है। इसे तीन तीन आधार पर संयोग, सन्निधि एवं संयोगाभास के माध्यम से हम इसको समझते हैं। अब देखिए, ऐसा नहीं कि ये है, ये डेवलपिंग फॉर्मेट है। पहले इसको आया, फिर सन्निधि आया, फिर संयोगाभास आया। संयोग प्राचीन दर्शन में मिलता है। प्राचीन जो दर्शन है सांख्य दर्शन, कपिल मुनि के सांख्य में संयोग, वो कहते हैं प्रकृति और पुरुष जो अलग-अलग तत्व हैं, एक चेतन है, जड़, एक सक्रिय, एक सक्रिय, एक निष्क्रिय, दोनों आपस में संयोग करते हैं। और संयोग का उन्होंने जो उदाहरण लिया है, संयोग के लिए उन्होंने वही अंध पंगु न्याय का उदाहरण लिया है कि दो अलग-अलग तत्व हैं, ये दो अलग-अलग तत्व मिलकर सृष्टि का विकास करते हैं। कभी-कभी उन्होंने जो उदाहरण दिया है उसमें उदाहरण होता है बछड़े और दूध का भी उदाहरण दिया होता है, घास का भी उदाहरण दिया होता है। घास भौतिक होता है, गाय घास खाती है तो दूध जो उत्पन्न होता है वो बछड़े के काम आता है। तो इस तरह अलग-अलग उदाहरणों के द्वारा, तो पहला संबंध क्या है, संयोग। इनका वास्तविक रूप से दोनों मिलते हैं, एक जड़ है और एक चेतन, दोनों आपस में मिल रहे हैं, गुणों में विरूप परिवर्तन हो रहा है और विकास हो जा रहा है। दूसरा आता है सन्निधि।
अब लोगों ने संयोग पे कुछ आपत्ति, अभी हम लोग आलोचना में इसको देखेंगे, संयोग सिद्धांत पर बाद में वेदांति शंकराचार्य ने आपत्ति की, तो इसकी गलती सुधारने के लिए सन्निधि, एक तो संयोग एक सन्निधि कि वास्तविक रूप से पास नहीं आते वाली बात आती है, तो उस, अगर उस उदाहरण को हम लोग देखें तो आलोचक कहते हैं कि भाई एक निष्क्रिय है लेकिन अचेतन है, एक सक्रिय है, सॉरी एक निष्क्रिय है दूसरा चेतन है, और दूसरा जो सक्रिय है वो अचेतन है, तो दोनों जब पास कैसे आएंगे? तो ये सवाल पर इसके सन्निधि, तो लोगों ने उसका आंसर दिया कि वास्तविक रूप से पास नहीं, एक दूसरे को दूर से प्रभावित करते हैं। जिस तरह चुंबक बिना नज़दीक आए एक दूसरे को प्रभावित करता है, उसी तरह सन्निधि निकट आने पर एक दूसरे को वो प्रभावित करते, उसे सन्निधि कहा गया, निकट आकर वो कर देते, तो वास्तविक रूप में नहीं आते। एक संबंध वास्तविक संयोग, दूसरा सन्निधि, निकट आते नहीं है बल्कि दूसरे प्रभावित। फिर तीसरा संयोगाभास, वास्तविक रूप से सामने नहीं आते हैं, ये संयोग का आभास होता है। प्रकृति और पुरुष दोनों अलग अलग हैं, लेकिन जिस तरह वो अधिक प्रभाव का था, ये वेदांतियों के प्रभाव से आया, जिसमें शंकराचार्य कहते थे ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या, जगत जो है मिथ्या स्वरूप है, आभास मात्र है, उससे प्रभावित होकर बाद में जो SANKHY DARSHAN आया उसने संयोगाभास का जिक्र किया कि वास्तविक में नहीं है, पूरी सृष्टि प्रक्रिया आभास मात्र है, वास्तविक संयोग नहीं होता है बल्कि संयोग आभास मात्र है। ये तीन तरह का आवास। अब अगला क्षण आता है, क्या आता है? संयोग हो गया, सन्निधि तीन तरीके से मिला। अब जो SANKHY DARSHAN है अब वो अपने लॉजिकल निष्कर्ष पे पहुंचता है। सत्कारवाद बता दिया, प्रकृति बता दिया, पुरुष बता दिया, उसके बाद फिर वो अगले हिस्से में आते हैं जिसमें अब वो कह, वो कहते हैं विकासवाद। अब विकासवाद को हम लोग समझते हैं।